Welcome to my channel मेरा नाम है मृदुला और आज का हमारा टॉपिक है cloning vectors. तो cloning vector basically क्या होता है कि एक स्मॉल पीस ऑफ डीएनए जिसमें कि एक फॉरेन डीएनए को इंसर्ट किया जाता है ताकि उसके क्लोन प्रिपेयर किए जा सके। ये जो cloning vector है वो किसी वायरस का डीएनए हो सकता है या किसी हायर ऑर्गेनिज्म का सेल हो सकता है या फिर जो है बैक्टीरियम का प्लास्मिड हो सकता है। तो एज अ cloning vector कोई भी फंक्शन कर सकता है। एक cloning vector में बेसिकली कुछ बेसिक फीचर्स होते हैं, जैसे कि origin of replication. Origin of replication वो साइट है जहाँ पे जो नेसेसरी होता है आपके होस्ट सेल के रेप्लिकेशन के लिए, क्योंकि उसके सेल रेप्लिकेट करेंगे तभी तो वो पूरे कन्वर्ट होगा, ठीक है। तो कॉल ई वन जो है वो ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन है जो कि मैक्सिमम प्लास्मिड्स में पाया जाता है और ये प्रोपोगेशन और मेंटेनेंस के लिए ज़रूरी होता है इस ई कोली में, ठीक है। सेकंड जो इम्पोर्टेंट फीचर है वो है कि क्लोनिंग साइट होना चाहिए। तो ये cloning vectors जो होते हैं उनमें एक यूनिक रिस्ट्रिक्शन साइट्स होती है जो कि जिसको कि मैनिपुलेट किया जा सकता है। मैनिपुलेशन कैसे हो सकता है कि उसके अंदर या तो फिर आ, आपको स्पेसिफिक डीएनए सीक्वेंस इंसर्ट किया जा सकता है या फिर वहाँ से डिलीट किया जा सकता है वेक्टर के अंदर। थर्ड पॉइंट है सेलेक्टेबल मार्कर। तो जो भी वेक्टर है उसमें एक सेलेक्ट सेलेक्टेबल मार्कर जीन होना चाहिए जो कि जो ट्रांसफॉर्म्ड और नॉन ट्रांसफॉर्म सेल्स है उनके बीच में डिफ्रेंशिएट कर सके। तो सबसे पहली चीज़ थी आपको क्लोनिंग साइट, सेलेक्टेबल मार्कर और थर्ड जो है वो है रिस्ट्रिक्शन साइट, ठीक है। अब हम देखते हैं कि एक cloning vector के क्या एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक होना चाहिए। तो सबसे पहला तो वो होस्ट सेल के अंदर सेल्फ रेप्लिकेटिंग होना चाहिए, मतलब खुद से रेप्लिकेट करे। साथ ही उसमें यूनिक रिस्ट्रिक्शन साइट होना चाहिए जहाँ पे रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियस एंजाइम जो है वहाँ पे उसको कट कर सके, या, या तो डिलीट करने के लिए या तो फिर उसके अंदर दूसरा डीएनए इंसर्ट करने के लिए। वो उसकी रेप्लिकेशन प्रॉपर्टी जो है वो कॉम्प्रोमाइज्ड या फिर अल्टर्ड नहीं होना चाहिए, यानी कि जब कोई दूसरा बाहर से डोनर डीएनए सीक्वेंस उसके अंदर इंसर्ट किया जाता है तो उसका जो जो वो रेप्लिकेट कर रहा है वो उसी मैनर में करे जैसे कि वो पहले करता है, उसमें किसी तरह का भी कोई चेंज नहीं होना चाहिए। उस साथ ही उसमें कुछ मार्कर जीन होना चाहिए जो कि प्रोसेस के बाद आइडेंटिफाई कर सके कि रिकॉम्बिनेंट जीन कौन सा है, यानी कि जो भी फॉरेन डीएनए सीक्वेंस इंसर्ट किया गया है उसको ईजिली आइडेंटिफाई किया जा सके, ठीक है। उसके साथ ही उसको आइसोलेट करना, प्यूरिफाई करना और साथ ही होस्ट सेल के अंदर इंट्रोड्यूस करना ईजी होना चाहिए। उसका साइज़ जो है वो स्मॉल होना चाहिए ताकि वो ईजिली होस्ट सेल के साथ इंटीग्रेट हो जाए, ठीक है। और उसके अंदर मल्टीपल क्लोनिंग साइट प्रेजेंट होना चाहिए। तो ये कुछ आइडियल फीचर्स हैं जो कि जब हम क्लोनिंग वेक्टर सेलेक्ट करते हैं तो उनमें प्रेजेंट होना चाहिए। तो अब हम देखते हैं क्लो तो अब हम देखते हैं कि क्लोनिंग हम करते कैसे हैं, यानी कि प्रोसीजर क्या होता है। तो तो बेसिकली इसमें क्या करते हैं कि जिस डीएनए फ्रैगमेंट को हमें क्लोन करना है, पहले उसको हम जनरेट करते हैं, साथ ही वेक्टर जनरेट करते हैं और दोनों को कट करने के लिए जो है हम सेम रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम जो है वो यूज़ करते हैं। उसके बाद जो वेक्टर और डीएनए फ्रैगमेंट्स हैं उनका डाइजेशन करते हैं रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से, यानी कि वही कट करते हैं। डाइजेशन इन सेंस की कट कटिंग पोर्शन है ताकि उन दोनों को एक साथ फिर ज्वाइन किया जा सके एंजाइम लाइगेज यूज़ करके। तो रिस्ट्रिक्शन जो एंजाइम होता है वो कट करने के लिए यूज़ होता है और लाइगेज एंजाइम जो है वो उनको ज्वाइन करने के लिए यूज़ होता है। फिर रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल को ट्रांसफ़र किया जाता है होस्ट सेल में, यानी कि पहले क्या किया जाता है कि वेक्टर डीएनए और डीएनए फ्रेगमेंट को कट कर लिया गया, फिर उन दोनों को कंबाइन कर लिया गया। कंबाइन करने के बाद वापस उसको होस्ट सेल में इंट्रोड्यूस किया जाता है ताकि वहाँ पे वो रेप्लिकेट कर सके और अपने जैसा ही identical number of copies produce कर सके, जिसको कि हम क्लोन कहते हैं। ये जो क्लोन डीएनए सेगमेंट्स होते हैं उसके बाद होस्ट सेल से वापस रिकवर कर लिए जाते हैं, प्योरीफाई किया जाता है और फिर उसको एनालाइज किया जाता है अलग अलग मेथड्स यूज़ करके। क्लोनिंग वेक्टर में आपको आते हैं plasmids, bacteriophage, cosmids, phagemids, bacterial artificial chromosome, yeast artificial chromosome, human artificial chromosome. इतने सारे vectors use किए जाते हैं ताकि हम किसी डीएनए फ्रेगमेंट्स के नंबर ऑफ कॉपीज तैयार कर सकें। तो सबसे पहले हम प्लाज्मिड्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये आपको extra chromosomal circular double stranded DNA replicating element होता है जो कि बैक्टीरियल सेल्स में प्रेजेंट होता है। इनकी जो साइज़ है वो लगभग 5.0 केबी यानी किलो बेसिस होती है, इससे लेके 400 किलो बेस तक होता है। और ये वाइडली यूज क्लोनिंग वेक्टर है। और इस जो प्लाज्मिड्स होते हैं उनमें एक मार्कर जीन होता है और वो मार्कर जीन वो जीन है जिस जो कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होता है, जिसकी वजह से कोई भी सेल जिसके अंदर प्लाज्मिड प्रेजेंट हो वो किसी गिवन एंटीबायोटिक में ईजिली ग्रो कर लेता है। ठीक है, क्योंकि ये जो है वो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होता है जो मार्कर जीन प्रेजेंट है। से उनको फिर इंसर्ट किया जाता है बैक्टीरियल सेल्स में और इस प्रोसेस को जो है वो कहते हैं एम्प्लीफिकेशन। प्लाज्मिड्स के जो एग्जाम्पल उसके अंदर आते हैं P B R three two two plasmids, P U C vector plasmids. ठीक है, तो अब सबसे पहले इसके एक टाइप के बारे में डिस्कस करते हैं जो है P B R three two two plasmids. ये सबसे पहला आर्टिफिशियल वेक्टर है जो कि बॉलीवर और रोड्रिगुएज के थ्रू जो है वो डेवलप किया गया था इस्चेरिचिया कोली से, यानी ई कोली जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम कहते हैं उससे।
ठीक है, यहाँ पे इसका फिगर है। तो यहाँ पे ये जो नेम इसको दिया गया है पीबीआर, तो यहाँ पे पी जो है वो प्लास्मिड के लिए स्टैंड करता है, कैपिटल बी जो है वो बॉलीवर के लिए, आर जो है वो रॉड्रिगेज के लिए, और, और ये बी और आर में जो बॉलीवर और रॉड, रॉड्रिगेज है, ये जो वो दो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने इसको डेवलप किया, तो इसलिए इसका कंप्लीट नाम जो है वो P B R three two two पड़ा। यहाँ पे मैंने इसका स्ट्रक्चर बना रखा है, ठीक है। तो प्लाज्मिड पीबीआर के अंदर जो होता है वो जीन होता है, origin of replication. Origin of replication already discuss किया कि कोई भी वेक्टर होगा उसमें ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होगा जिससे कि ईजिली वो रेप्लिकेट कर सके। दूसरा है रेजिस्टेंस टू एम्प्लिसिन। यहाँ पे ये जो पोर्शन दिख रहा है ये आपका एम्प्लिसिन के लिए है। यहाँ पे ये जो पोर्शन दिख रहा है वो टेट्रासाइक्लिन के लिए रेजिस्टेंट है। यहाँ पे ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन है, ठीक है। तो आ, उसके अलावा इसमें यूनिक रिकॉग्निशन साइट्स होते हैं जिससे कि 20 रिस्ट्रिक्शन एंजाइम जिसको रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। सेकेंड एग्जांपल जो बनाया था, बताया था मैंने पीयूसी वेक्टर प्लाज्मिड। यहाँ पे पीयूसी जो है वो स्टैंड करता है प्लाज्मिड यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया, क्योंकि ये जो है ऑब्टेन हुआ था यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया से। तो ये कॉमनली यूज प्लाज्मिड है, प्लाज्मिड क्लोनिंग वेक्टर है एस्चेरिचिया कोली से, आ, क्योंकि इसमें हाई कॉपी नंबर डेवलप करने की कैपेसिटी होती है, मतलब इसमें जो कॉपीज डेवलप होती है, क्लोन्स डेवलप होते हैं, उनका नंबर काफ़ी ज़्यादा होता है। ये क्रिएट किया गया था जोहाकिम मेसिंग और उनके को वर्कर्स की हेल्प से, और ये मॉलिक्यूल जो है वो डबल स्ट्रैंडेड सर्कुलर डीएनए है जिसका बेस पेयर जो है वो 2686 होता है लेंथ में। और ये बेसिकली यूज़ होता है पीयूसी 19 वेक्टर उन केसेस में जहाँ पे एम्प्लिसिन रेजिस्टेंस की ज़रूरत होती है और साथ ही या तो डिफेक्ट होता है बीटा गैलेक्टोसिडेज का किसी भी होस्ट स्ट्रेन में, ठीक है। अब हम देखेंगे कि plasmid as a cloning vector use करने के क्या एडवांटेज है। तो इसमें ट्रांसफ़र करना, मैनिपुलेट करना और, और, और जीन्स को क्लोन करना काफ़ी ईजी होता है, ठीक है। और चूँकि ये बैक्टीरिया जो है रैपिडली डिवाइड करते हैं तो इसीलिए ये बहुत सारे डीएनए फ्रेगमेंट्स की फैक्ट्रीज डेवलप में, मतलब बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हम डेवलप कर सकते हैं। और इसको आइसोलेट करना, मैनिपुलेट करना इजी होता है क्योंकि इसका साइज़ बहुत स्मॉल होता है और इसके सर्कुलर कॉन्फ़िगरेशन की वजह से ये काफ़ी स्टेबल होता है। और इसमें जो रेप्लिकेशन होता है वो होस्ट सेल के इंडिपेंडेंट होता है, मतलब वो अपना खुद से सेल्फ जो है वो रेप्लिकेट करके कॉपीज़ प्रोड्यूस करते रहते हैं।
Vector as a cloning vector जो यूज़ किया जाता है वो है फैगमेंट वेक्टर। फैगमेंट वेक्टर जो है वो प्लाज्मिड और एम थर्टीन वेक्टर का हाइब्रिड होता है, मतलब इन दोनों को कंबाइन करके बना होता है। यहाँ पे जो फेज है वो एम थर्टी बैक्टीरिया के लिए यूज़ होता है और ये जो मिड है वो प्लाज्मिड्स के लिए यूज़ होता है। इसका स्ट्रक्चर ऐसा होता है, ठीक है। तो एक टिपिकल फैगमेंट वेक्टर में फे, phage M thirty origin of replication होता है। देखिए यहाँ पे ये phage M thirty origin of replication है। इसमें एक पोर्शन होता है लैक जे जीन जो कि लैक प्रमोटर से डिराइव्ड होता है, ठीक है। उसके अलावा इसमें मल्टीपल क्लोनिंग साइट्स होती है। मल्टीपल क्लोनिंग साइट को हम शॉर्ट फॉर्म में एम सी एस से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जिसमें कि लैक जे जीन प्रेजेंट होता है। उसके अलावा फेज टी सेवन और टी थ्री प्रमोटर सीक्वेंस होता है जो कि एम सी एस यानी मल्टीपल क्लोनिंग साइट को शो करता है। Col E one origin of replication होता है और एम्प्लीसिन रेजिस्टेंस जीन होती है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने फिगर में दिखाया है, यहाँ पे देखिए प्रमोटर है, ठीक, यहाँ पे मॉलिक रिस्ट्रिक्शन साइट है, ठीक, यहाँ पे सिग्नल पेप्टाइड और यहाँ पे मॉलिकुलर टैग है, ये कोट प्रोटीन है, ये आईजी रीजन है, सेलेक्टिव मार्कर है, ठीक है, और यहाँ पे ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन है। तो ये फैगमिड्स का स्ट्रक्चर होता है। नेक्स्ट क्लोनिंग वेक्टर है कॉस्मिड्स। कॉस्मिड्स जो है वो लैम्डा फेज और प्लास्मिड्स के हाइब्रिड्स होते हैं और उन उनके जो डीएनए होते हैं वो सेल के अंदर रेप्लिकेट कुछ ऐसे करते हैं कि वो या तो प्लास्मिड या तो फिर फेज की जैसे जो है रेप्लिकेशन का पैटर्न शो करता है, ठीक है। Most of the cosmid vectors हैं वो फाइव के बी के बी एस के होते हैं और लगभग थर्टी थ्री से लेके forty three K B of D N A को हम इस इन vectors के अंदर क्लोन कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने जो है कॉस्मिड का फिगर शो कर रखा है। यहाँ पे एंटीबायोटिक जीन है, यहाँ कॉस जीन है, ये रिस्ट्रिक्शन साइट है जहाँ पे इंसर्ट किया जाता है जीन को और ये ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन है, ठीक है। तो इसमें जो है वो लेमडा कॉस साइट होता है जो कि हेल्प करता है पैकिंग में फेज हेड के अंदर। इसमें जो है फेज जीन प्रेजेंट नहीं होते तो इसीलिए जो है वो फे प्लाज्मिड्स की तरह बिहेव करते हैं जब उसमें ई कोली में इंट्रोड्यूस किए जाते हैं पैकिंग या फिर इन्फेक्शन मैकेनिज्म के थ्रू। जो कॉस्मिड vectors है वो एक आइडियल सिस्टम की तरह बिहेव करता है, बहुत ही एफिशिएंट और स्पेसिफिक मेथड है जिसमें कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए को इंट्रोड्यूस किया जा सकता है होस्ट सेल में और इसकी जो क्लोनिंग कैपेसिटी है वो लगभग दो गुना ज़्यादा होती है as compare to lambda vector phage, ठीक है। तो इसमें रिप्लेसमेंट करना फिर इंसर्ट करके क्लोनिंग करना काफ़ी ईजी होता है। नेक्स्ट क्लोनिंग वेक्टर जो है वो है वाई ए सी यानी कि ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम। इसकी वजह से आ, मतलब इस क्लोनिंग वेक्टर को यूज़ करके जो है लार्ज फ्रेगमेंट्स ऑफ डीएनए को क्लोन किया जा सकता है और इसमें लगभग थ्री थाउजेंड के बी एस लेंथ के सीक्वेंस के डीएनए को इंसर्ट किया जा सकता है। इसमें जो है वो सारे एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं जो कि किसी यूकैरियोटिक क्रोमोसोम को ईस्ट न्यूक्लियस के अंदर रखने के लिए चाहिए होते हैं, मतलब वहाँ पे उनकी ग्रोथ के लिए चाहिए होता है। जैसे कि yeast origin of replication, two selectable marker, specialize sequence जो कि टेलोमियर्स और सेंट्रोमियर्स से डिराइव हो, और रीजन ऑफ क्रोमोसोम जो कि स्टेबिलिटी और प्रॉपर सेग्रीगेशन के लिए क्रोमोसोम के ज़रूरी होता है सेल डिवीजन के टाइम। तो ये सारे जो है रिक्वायरमेंट्स इसमें प्रेजेंट होते हैं ताकि वो ईस्ट सेल के न्यूक्लियस के अंदर फुली ग्रो हो सके। नेक्स्ट cloning vector है वो है BAC, bacterial artificial chromosome. ये जो है वो एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल प्लाज्मिड्स जो होते हैं इकोली के, आ, उन पे बेस्ड होते हैं और इसको एफ फैक्टर या फिर फर्टिलिटी कहते हैं, जो कि बहुत काफ़ी बड़ा होता है एज़ कंपेयर टू जो नॉर्मल प्लाज्मिड cloning vectors है। इसीलिए ये आ, इनकी जो लार्ज फ्रैगमेंट्स को क्लोन करने की कैपेसिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा होती है एज़ कंपेयर टू प्लाज्मिड, क्योंकि प्लाज्मिड जो है वो शॉर्ट सीक्वेंस के डीएनए को ही सिर्फ क्लोन कर सकता है, लेकिन बीएसी को यूज़ करके लार्ज फ्रैगमेंट्स ऑफ डीएनए को क्लोन किया जा सकता है। इसमें लगभग 300 केबी तक इंसर्ट किया जा सकता है और इनकी जो सीक्वेंसी है, सीक्वेंसिंग है वो ह्यूमन जीनोम के लिए काफ़ी यूज़फुल होती है। तो बीएसी रिकॉम्बिनेंट यूज़ करके ह्यूमन जीनोम के कॉपीज़ तैयार किए जा सकते हैं। नेक्स्ट cloning vector है वो है ह्यूमन आर्टिफिशियल क्रोमोसोम। ये एक तरह का मिनी क्रोमोसोम है जो कि कंस्ट्रक्ट किया जाता है आर्टिफिशियली ह्यूमन सेल्स के अंदर। यानी कि नॉर्मली ह्यूमन बीइंग में 46 क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं, लेकिन इन, जब इनको डेवलप किया जाता है तो ह्यूमन में 47 क्रोमोसोम होते हैं और ये 47th chromosome काफ़ी स्मॉल होता है, रफली 6 टू 10 मेगा बेसिस होता है साइज में, और इसमें न्यू जीन्स को ईजिली इंट्रोड्यूस किया जा सकता है जब ह्यूमन पर रिसर्च किया जा रहा हो तो। और इनकी खुद की सेल्फ रेप्लिकेटिंग और सेग्रीगेटिंग सिस्टम होता है जिससे कि ये एक स्टेबल क्रोमोसोम की तरह बिहेव करते हैं और जो होस्ट सेल है यानी ह्यूमन बीइंग है उनके क्रोमोसोम पे किसी तरह का कोई इफेक्ट नहीं डालते हैं। तो ये, ये था अबाउट आपका different types of cloning vectors जो कि यूज़ किए जा, जाते हैं क्लोन करने के लिए, मतलब नंबर ऑफ कॉपीज डेवलप करने के लिए सेम डीएनए के। Thank you for watching.